Hello everyone, this is Poorwa from San Xavier's College राच्छी और इस वीडियो में मैं आपको हमारे San Xavier's College का admission process जो है कि admission किस basis पर कैसे होता है उसके बारे मैं बताने वाली हूँ तो मैं आपको बता दो कि हमारी college में plus two यानि कि intermediate यानि कि 10th के बाद जो 11-12 के classes होते हैं वो होते हैं साथ ही UG यानि कि 12 के बाद undergraduate का जो courses होता है वो होता है then after UG PG यानि कि postgraduate के courses भी होते हैं तो PG का जो admission process है उसके बारे में मैंने already individual video बना दिया है तो आप अगर PG में interested हो तो आप उसे जाकर देख सकते हो बागी इस video में मैं आपका intermediate और UG दोनों को include कर रही हूं okay तो फिलहाल में आपको एकदम simply कहूं तो हमारा UG और intermediate दोनों में सबसे पहले हमारा entrance होता है और entrance अगर आपका निकलता है entrance का exam तो उसके बाद आपको हमारी college में interview के लिए बुलिया जाता है और अगर आप entrance और interview दोनों qualified कर जाते हो तो आपका Sensavious College में admission हो जाता है तो अब इसको मैं थोड़ा विस्तार से आपको बताती हूँ यह जो मैं आपको अभी बता रही हूँ यह दोनों UG और plus two दोनों के लिए होके तो सबसे पहले तो हमारे college का जो official website है which is www.sxcran.org आपको इसको डेली चेक करना होगा और पर्टिकुलर डेट हमारे इस official site पर जब भी admission start होता है हमारे college का तो इस पर notice आ जाता है पर क्लिक किजेगा apply now पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहली तो register करना होगा अपना एक valid phone number डाल कर और उसके थ्रूँ आप अपना एक password create कीजेगा जो आपको हमेसा याद रहना चाहिए रजिस्टर करने के बाद आप form fill up कर लीजेगा form fill up में आपका basic info मांगा जाएगा आपका name वगएरा father's name आधार card name वगएरा इसके बाद अगर आप UGM admission लेना चाहते हो तो आपका 10th का mark seat 12 का mark seat वगएरा पूछा जाएगा अगर आप 12 में admission लेना चाहते हो तो 10 तक का अब यहाँ पर important बात यह है कि जब आप form fill कर रहे होगे तो आपसे आपका subject पूछा जाएगा कि आप कौन से subject, कौन से department, कौन से stream में admission लेना चाहते हो तो मान कर चलिए अगर आप 12 में admission लेना चाह रहे हो और अभी आपने 10th recently past किया है तो आपको अच्छे से आप खुद मे पहले सोच लीजेगा कि आप कौन से stream में जाना चाहते हो वहाँ पर आपसे पूछा जाएगा you want to opt for the arts, science और commerce उसके बाद arts में भी चुनने के बाद आपसे subjects पूछे जाएगे कि whether आप additional subject रखना चाहते हो या फिर नहीं उसके आद science में भी आपका PCM, bio को लेकर ऐसा हो कि आप कौन से stream के लिए जाना चाहते हो क्यूंकि I guess yes of course इसमें क्यूंकि आपको बाद में stream चेंज करने का मौकर नहीं दिया जाएगा हा लेकिन अगर आप जैविर में अडमिशन लेते हो उसके बाद फिर अगर आप मान के चलो साइंस में हो तो अगर आप फेल वगरा करत जाता है commerce वालों को arts में डाल दिया जाता है और arts वालों के लिए direct college से get out हो जाता है ओके तो इसके बाद same आपका UG के लिए भी होता है कि 10 अगर आपने ट्वर्ट पास किया हो और आप UG मेंशन लेना चाहरे हो तो आपको एक particular subject चूस करना होता है कि आप अपने honors paper के लिए कौन सा paper चूस करना चाहरे हो जैसे कि आपने arts में जो भी 5 papers पड़े थे आपको उन में से कोई एक चूस करना रहता है जैसे कि आपको history, sociology, political science ये सब में से कोई एक honors paper चूस करना रहता है तो यही सारे आपको forms में fill करने हैं इसके बाद आपका residential card certificate में आपको बता दूँ कि ह हमारे Xavier College में reservation system में भी है जिसमें हमारे SC और ST लोग को priorities मिलती है और BC2 और general वालों का कुछ खास ये जो gapings होता है वो नहीं होता है बस एक-दो mark से वो लों को भी reservation मिलता है तो यहां पर अगर आप अपना cast जो भी डाल रहे हो तो ध्यान रखेगा कि आपका उससे related आपका ज जो भी details डालोगे जो भी details वो एक भी जूट नहीं होना चाहिए बहुत students लोग ऐसा होते हैं कि marks बढ़ा कर डाल देते हैं तो जब आपका verification होगा तो हो सकता है कि आपका entrance निकल जाए लेकिन verification के time अगर आपका कुछ भी गलत या जूट पकड़ा जाता है तो आपका admission direct cancel कर दिया जाएगा इसलिए be careful while you are filling the form इसके बाद मान के चलिया अपने अपना form पुरा फिल कर लिया form फिल करने के बाद after some days आपको हमारे official website पर फिर से notice आता है कि आपका जो entrance date है वो out हो चुका है तो आपका roll code form number application number के according आपको room number वगएरा सारा बता दिया जाएगा date कि आपको क entrance exam देना है अब आप सोच रहे होगा कि entrance में कैसे question आएंगे तो हमारी college के जितने भी department subject है मेरे इस video मेरे इस channel पर इन सभी subject को लेकर videos available है कि आपको कौन से subject के लिए कैसे पढ़ाई करनी है क्या क्या पढ़ाई करनी है कौन से papers है uniform क्या है timing क्या है सब पर video बना हुआ है तो आ मेरे channel पर जाकर आप check कर सकते हो आप जिस भी subject को लेकर interested हो उसके बाद मान कर चलिया आपने entrance exam दे दिया entrance exam देने के बाद after some days आपका 2-3 list निकलता है जिसमें आपका roll code दिया रहता है जिन लोगों का भी entrance clear होता है उन लोगों का उसके बाद 2-3 list निकलने के बाद वो लोग wait करते हैं अगर जिनका भी निकलता है अगर वो लोग admission नहीं ले पाते हैं तो again फिर वो लोग fourth list निकालते हैं तो ये process होता है and इसके बाद entrance निकलने के बाद हमारे college में most of the departments होते हैं most of the department वो interview conduct करवाते हैं जैसे कि BBA department commerce department ने भी अभी recently start किया political science department English department ये लोग mass com department ये लोग स निकलने का पाद interview का date दिया जाएगा और यहां पर एक और important बात आपका 10 marks I guess yes 10 marks आपका जो previous marks रहता है उस basis पर आपको दिया जाता है और आपका interview पर भी 10 marks रहता है तो ये सभी चीजों को देखकर overall उसके बाद आपका list निकाला जाता है कि आप admission के लिए verify होते हो आगे select हो या फिर नहीं तो यह जो अभी मैंने आपको process बताया है यह दोनों आपका plus 2 और UG के लिए था और यह हमारा traditional way यानि कि हर साल यह follow होता है अब यहां पर रही बात की हमने जैसा की देख हम जैसा की देख रहे हैं पिछले साल से due to COVID-19 हमारी college में क्या हुआ cut off basis पे यानि कि entrance conduct नहीं हुआ था cut off basis पे आपका जो भी 10th का marks था 12 का marks था उस basis पे admission हुआ था तो पिछले साल तो मैंने यही देखा जिनका 90% above था मेरी एक फ्रेंड का 92% था तो भी उससे evening section मिला था evening ओके and जिनका 94% above गया था marks उन लोगों को day batch यानि morning section मिला था तो cut off में यही होता है कि आपका जो percentage होता है वो high चला जाता है और entrance में आपके मेहनत पर depend करता है तो इस बार क्या होता है entrance exam conduct होंगे या फिर cut off यह मैं आगे के वीडियो में बता दूँगी तो मेरे channel से जुड़े रही है आगे जो भी info आएगा मैं update कर दूँग कि इस बार हमारे college में cut off basis पे हो गया admission या फिर entrance basis पे बाकी अभी आपके पास time है आप अच्छे से सोच विचार कर लीजे आपको कौन से department में जाना है अगर आप सोच लेते हो तो जाकर videos देखे कि आपको entrance का preparation कैसे करना है पढ़ाई जारी रखे अपनी बाकी जो भी information आएं बाकी कुछ भी और आपको दिखकत हो तो प्लीज दू कमेंट इन दा कमेंट बाक्स okay so thank you